दोस्तों, एक काफ़ी शानदार स्कॉलरशिप चलाई जा रही है केंद्र सरकार द्वारा। ये जो स्कॉलरशिप है, खासकर सभी राज्यों के जो आवेदक होंगे, जो बच्चे होंगे, उनके लिए चलाई जा रही है जो नौवीं और दसवीं में पढ़ाई कर रहे हैं। इस स्कॉलरशिप के तहत भारत में करीब 26 लाख से भी अधिक छात्र छात्रा को इसका बेनिफिट मिलेगा। तो हम पूरी जानकारी बताएंगे कि इस स्कॉलरशिप का क्या नाम है, इसका अगर आप लाभ लेना चाहते हैं तो आपकी योग्यता क्या होगी, पात्रता क्या होगी, लाभ कितने दिए जाएंगे, उन तमाम जानकारी को हम इस वीडियो में कवर करेंगे, क्योंकि इसके लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर भी इसकी जानकारी आ चुकी है और इसके लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी निकाली गई है, जिसके माध्यम से हम पूरी जानकारी आपको बताएंगे। तो पूरी जानकारी समझने के लिए आपको इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखना होगा, तो वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं कीजिएगा। और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह की अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जो भी इस प्रकार की अपडेट होगी वो सबसे पहले आप तक पहुँचती रहेगी। तो चलिए हम बिना देरी की आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। ये जो स्कॉलरशिप चलाई जाती है सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय भारत सरकार द्वारा चलाई जाती है। ये इनका ऑफिशियल पोर्टल है और यहाँ से ही इसका आवेदन प्रक्रिया होती है और इसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। क्योंकि इसकी आवेदन की प्रक्रिया ऑनलाइन रखी गई है तो हम पूरी जानकारी बताएंगे कि कैसे आप ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे, किस वेबसाइट से करेंगे वो भी जानकारी हम आपको बताएंगे, जिससे आपको कहीं भी परेशानी नहीं होगी। अब यहाँ पर बताया गया है कि जो आपका वित्तीय वर्ष है, जो बच्चे 2023-24 में नामांकित होंगे नौवीं या दसवीं में, उनके लिए ये खास करके स्कॉलरशिप है, क्योंकि ये प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप है और इसमें भी पोस्ट मैट्रिक आता है, जिसमें जो बच्चे दसवीं पास कर जाता है उन बच्चों के लिए आता है। तो अभी पोस्ट मैट्रिक के लिए नोटिफिकेशन नहीं आया है, जैसे ही पोस्ट मैट्रिक के लिए नोटिफिकेशन आएगा हम आपको जानकारी प्रोवाइड कर देंगे। इस स्कॉलरशिप का लाभ किनको मिलेगा, तो देखिए एससी और इसके अलावे अन्य कैटेगरी के जो बच्चे होंगे उन्हें इसका लाभ मिलेगा। मैट्रिक पूर्व छात्रवृत्ति मतलब प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम के तहत विद्यालय शिक्षा हेतु अनुसूचित जाति तथा अन्य लाभ वंचित समूहों के 26 लाख छात्रों को इसका लाभ मिलेगा, जिसके लिए घोषणा किया गया है। अब इसके लिए पात्रता क्या होगी उसकी जानकारी यहाँ पर बताई गई है। कार्य क्षेत्र क्या होगा और इसमें हकदारी क्या होगी तो उसकी भी जानकारी दी गई है। देखिए पात्रता के बारे में बताया गया है कि एससी वर्ग के सभी संबंधित छात्रा जिनके माता पिता के जो आय है वो अढ़ाई लाख रुपए से कम है तो वैसे बच्चे को इसका लाभ मिलेगा। तो अगर आपके भी माता पिता का आय अढ़ाई लाख से कम है तो आप इसके लिए एलिजिबल है, आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कार्य क्षेत्र बताया गया है कि कौन लोग आवेदन कर सकते हैं, तो बताया गया है कि मान्यता प्राप्त विद्यालय के कक्षा नौ तथा कक्षा दस में पढ़ाई कर रहे छात्र छात्रा इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे तो बताया गया है लाभार्थियों का चयन राज्य सरकार संघ राज्य क्षेत्र द्वारा किया जाएगा। और नीचे में बताया गया है सबसे गरीब परिवारों को प्राथमिकता।
यानी कि इसमें प्राथमिकता जो है सबसे पहले गरीब बच्चे होंगे, पहले उनको प्राथमिकता दिया जाएगा। इसका लाभ आपको क्या मिलेगा? तो बताया गया है कि प्रति वर्ष पैंतीस सौ रुपये से लेकर सात हजार रुपये तक जो है आपको भत्ता के रूप में स्कॉलरशिप दिए जाएंगे। इसमें भी बताया गया है कि जो दिव्यांग कैंडिडेट होंगे, यानी कि जो दिव्यांग बच्चे होंगे, उसे 10 परसेंट अधिक स्कॉलरशिप की राशि जो है वो मिलेगी। तो ये आपकी पहला पात्रता थी। अब दूसरी पात्रता में यहाँ पर बताया गया है कि सफाई तथा स्वास्थ्य के लिए खतरनाक व्यवसायों में जो कार्यरत माता पिता या अभिभावक है, उनके बच्चों को भी यहाँ पर अप्लाई करने का मौका दिया गया है। इनके लिए कोई भी आय का सीमा नहीं रखा गया है। वो कितना भी अर्निंग करते होंगे उनके गार्जियन, इससे कोई मतलब नहीं है। ऐसे स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं जिनके माता पिता या अभिभावक सफाई तथा स्वास्थ्य के लिए कार्यरत है। इसमें भी बताया गया है कि ये जो बच्चे हैं किसी भी मान्यता प्राप्त जो विद्यालय जहां से दसवीं की पढ़ाई करते होंगे, एक से लेकर दसवीं तक का वो अप्लाई कर सकते हैं। ये इनके लिए है जो सफाई कर्मी होंगे या स्वास्थ्य से जुड़ा काम करते होंगे उनके बच्चे के लिए बताया गया है। इसका भी चयन प्रक्रिया सेम उसी रिगार्डिंग होगा, इसमें भी क्लियर बताया गया है। और आपका लाभ जो होगा इन सफाई कर्मी या स्वास्थ्य कर्मी वाले जो भी कर्मचारी होंगे उनके बच्चे के लिए पैंतीस सौ से आठ हजार रुपये दिए जाएंगे और इसमें भी दिव्यांग के लिए दस परसेंट अधिक राशि दिया जाएगा। अब इसके लिए आप आवेदन कैसे कर सकते हैं, तो बताया गया है कि आप सभी अपने मोबाइल फोन के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। और इसके लिए आप आवेदन करेंगे तो यहाँ पर डॉक्यूमेंट की भी जानकारी बताया गया है। यहाँ पर आप देखेंगे तो बताया हुआ है छात्र के पास वैध मोबाइल नंबर, आधार नंबर, आधार से जुड़ा बैंक खाता, आय प्रमाण पत्र तथा जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए। तो ये सारा डॉक्यूमेंट अगर आपके पास है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अब यहाँ पर आप देखेंगे तो इसके वेबसाइट के रिगार्डिंग बताया गया है, स्कीम के दिशा निर्देश तथा विस्तृत पात्रता मानदंड इस वेबसाइट पर उपलब्ध है। यानी कि यहाँ पर जो लिंक दिया गया है इस वेबसाइट पर जब आप विजिट करेंगे तो यहाँ पर इसका सारा जानकारी बताया गया है कि कैसे आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और कौन-कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं उसका भी जानकारी वहाँ पर बताया गया है। तो इस वेबसाइट पर जा करके वहाँ से आप सारी जानकारी को समझ सकते हैं। तो इसके वेबसाइट पर जाने के लिए यहाँ पर जो लिंक दिया गया है इस लिंक के माध्यम से आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हैं, या फिर यहाँ पर जो क्यूआर कोड दिया गया है इसको भी आप स्कैन करेंगे तो डायरेक्ट आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो चलिए हम इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जा करके और वहाँ पे आपको कुछ जानकारी जो है वो बता देते हैं। तो देखिए अभी हम इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। इस वेबसाइट पर आपको आने के लिए इस वेबसाइट का लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, वहां से आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। इस वेबसाइट पर जब आप आएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे तो इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर बताया गया है, जिसे आप पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं। और नीचे में जब आप आएंगे तो यहाँ पर इसका गाइडलाइन जारी किया गया है, तो उस गाइडलाइन को पढ़ने के लिए यहाँ पर आपको एक लिंक दिया गया है गाइडलाइंस प्री मैट्रिक scholarship का।
तो इस लिंक पर जब आप क्लिक करेंगे तो इसका जो गाइडलाइन है पीडीएफ में आपका डाउनलोड हो जाएगा। तो इसके गाइडलाइन को आप पढ़ सकते हैं और सारी जानकारी को समझ सकते हैं। लेकिन अभी यहाँ पर आप देखेंगे तो इसका जो ऑनलाइन अप्लाई का लिंक है वो अभी एक्टिवेट नहीं किया गया है। तो जैसे ही यहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई का लिंक एक्टिवेट होगा, यहाँ से आप लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के हम इस वीडियो में जो भी जानकारी आपको बताने का प्रयास किया हूँ सभी जानकारी आपको समझ में आ गया होगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और इसी तरह की अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद।